madhya pradesh के एक बड़े हिस्से में डकैत हुआ करते थे बड़े बड़े।
हाँ।
मैं 2006 में मुख्यमंत्री बना और मैंने तय किया कि madhya pradesh में या तो डाकू रहेंगे या शिवराज रहेगा, दोनों एक साथ नहीं रह सकते।
या रिसेंटली एक हुआ था कि एक इंदौर में एक म्यूज़िक कॉन्सर्ट हुआ था जहाँ पे एक आर्टिस्ट गाना गा रहा था और वहाँ पे किसी ने गन निकाल दी थी। तो आप क्या करते हो इनके लिए? स्टार्ट कहाँ से हुआ? आप politics में आए कैसे?
सत्रह साल की उम्र में मैं जेल में था, इमरजेंसी में। जेल से निकल के फिर हमने जनता पार्टी का काम किया।
जो लोग जेल जाते हैं वो अच्छे लीडर्स बन जाते हैं आगे चल के। <laughs> एक सीएम होने के पर्क्स क्या क्या होते हैं? सर अब आते हैं women empowerment पे।
बेटा और बेटी में भेद किया जाता है भारत में। मुझे ज़्यादा प्यार मिलता था, मेरी बहन को उतना नहीं मिलता था, क्योंकि वो बेटी थी। और तभी मेरे दिमाग में एक बात आई कि बेटी को बोझ मत रहने दो, बेटी को वरदान बनाने की कोशिश करो। फिर मेरे दिमाग में आइडिया आया कि बेटी को ऐसा कुछ करना चाहिए कि वो लखपति हो madhya pradesh में।
Welcome to figuring out. आज का हमारा एपिसोड है बहुत ही एक इंपॉर्टेंट लीडर के साथ। मैं इंदौर से हूँ, मैं madhya pradesh से हूँ, तो हमने madhya pradesh के longest serving chief minister Shivraj Singh Chouhan ji के साथ बनाया है। हमने उनसे ये पूछा कि madhya pradesh की ग्रोथ कैसे हुई, madhya pradesh पिछले पाँच सालों में हर इंसान की वहाँ पे पर कैपिटा इनकम डबल कैसे हो गई। हमने ये पूछा कि कैसे वो वर्ल्ड वाइड सारी बड़े बड़े सेक्टर्स और सारी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ के पास जाके madhya pradesh को ग्रो करने में हेल्प कर रहे हैं। madhya pradesh का एक रीजन था बहुत फेमस था crime के लिए, वहाँ से crime को हटाने के लिए उन्होंने किया क्या और वो पूरी तरह से हटा कि नहीं हटा। हमने बहुत सारे हार्ड क्वेश्चंस पूछे अबाउट कैसे वो madhya pradesh में सेक्स रेशियो बढ़ा रहे हैं, कैसे वो madhya pradesh में crime हटा रहे हैं, कैसे madhya pradesh को वो आगे ग्रो कर रहे हैं, और बहुत सारी चीज़ें जो उनकी पॉलिटिकल लाइफ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे वो ट्वेंटी इयर्स तक Chief Minister बने रहे। Please enjoy today's show. अगर आपको लगता है कि ये podcast बहुत लंबा है तो आप जाके हमारे raj shamani क्लिप्स चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पे बहुत सारी ऐसी अनकट क्लिप्स है जो शायद आपको इस podcast में भी देखने को नहीं मिलेगी, और पूरे podcast के छोटे छोटे क्लिप्स में आप देख के ये समझ सकते हैं कि कल आप बेहतर लीडर कैसे बनेंगे और बहुत स्मार्ट हो जाएंगे। Thank you so much, enjoy the show.
So welcome to figuring out.
धन्यवाद आपको।
Sir मेरा podcast का नाम figuring out है और यहाँ पे हम कोशिश कर रहे हैं कि कैसे हर इंडिविजुअल का एक ड्रीम है, जो इंडियन ड्रीम है, उसको पूरा करने की कोशिश करें। तो हम आपके जैसे लीडर्स के साथ बात करने की कोशिश करते हैं कि और यंग लोगों को बताने की कोशिश करते हैं कि कैसे वो आप जैसा लीडर बन सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए मेरे पास कुछ कुछ क्वेश्चंस हैं, लेकिन मैं पहले क्वेश्चन पूछूं उससे पहले ना बहुत एक एक्साइटिंग फैक्ट पता चला मुझे अभी जब मैं आ रहा था इधर कि रोज़ आप एक पेड़ लगाते हैं। वो क्या स्टोरी, वो रियल है क्या है और क्यों लगाते हो?
देखिए, एक फैशन सा हो गया है ग्लोबल वार्मिंग पे बात करना, क्लाइमेट चेंज पे बात करना, स्पीच दे देना।
हम्म।
मैं ये मानता हूँ कि धरती को अगर आने वाली पीढ़ियों के रहने के लायक बचाना है तो हमको गंभीरता से पर्यावरण पे काम करना पड़ेगा और वो भाषण से नहीं हो सकता। मुझे लगा कि आचरण से सिखाना पड़ेगा लोगों को। तो लगभग सवा दो साल पहले मेरे मन में यह संकल्प पैदा हुआ कि शिवराज तू भाषण मत दे, तू खुद पेड़ लगा। जब तू खुद रोज पेड़ लगाएगा तो बाकी से कहने का हकदार होगा कि आप पेड़ लगाइए, पर्यावरण बचाइए, पर्यावरण सम्मत जीवन शैली अपनाइए, पहले आप तो अपनाओ।
हम्म।
और इसलिए मैंने 19 फरवरी 2021 को अमरकंटक में इस संकल्प के साथ पेड़ लगाया कि मैं रोज पेड़ लगाऊंगा। पहले एक से शुरू किया, लेकिन फिर मुझे लगा कि लोग और जोड़ने चाहिए, तो अब मेरे साथ रोज पेड़ लगाने बाकायदा सूची बनी रहती कि आज कौन लगाएगा, कल कौन लगाएगा।
हम्म।
तो तीन तीन चार चार ग्रुप आते हैं जिनको अलाउ करते हैं, तो उनके साथ हम रोज पेड़ लगाते हैं। और मैं अपील करता हूँ आपके माध्यम से भी, आप रोज मत लगाओ।
हम्म।
मैं आम जन से कहता हूँ, कम से कम जन्मदिन के दिन पेड़ लगा दो। बच्चों के जन्मदिन अगर बड़े हो तो उस दिन पेड़ लगा दो। मैरिज एनिवर्सरी मनाने के इससे खूबसूरत तरीका क्या हो सकता है कि आप पेड़ लगाएं, या माताजी पिताजी की पुण्य स्मृति में लगा सकते हैं।
हम्म।
बहाना ढूंढिए कि कैसे हम ये पवित्र काम करें। और मैं एक चीज़ और मेरे मन में लगती है कि भैया उतनी ऑक्सीजन का तो इंतजाम कर लो जितनी तुम लेते हो, तुम्हारे जिंदा रहने के लिए ज़रूरी है।
अब एक बात और, डिसीजन लेने की कोई प्रोसेस होती है आपकी? बहुत डेटा देखते हो अलग अलग चीज़ों का कि ये गट से होता है कि अब इतना एक्सपीरियंस होने के बाद, इतना अनुभव होने के बाद आपको पता है क्या सही क्या गलत, तो कैसे डिसीजन लेते हो, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस?
नहीं, कई तरह की चीज़ें होती है। एक अगर कोई अचानक ऐसी परिस्थिति घट गई जिसको आप दुर्घटना भी कह सकते हैं, जिसको कहीं कोई इंसिडेंट हो गया, तो फिर आप तुरंत तुरंत अपने अफसरों को बुलाते हैं, उनसे कारण जानते हैं, डिस्कस करते हैं और डिस्कस करके किसी निर्णय पे पहुंचते हैं कि ये करना चाहिए इसमें।
हम्म।
कई बार आपका दिल कहता है, अफसर अलग बोल रहा है लेकिन आपके अंदर आत्मा अलग कह रही है कि नहीं नहीं ये करना चाहिए, तो फिर जो अंतरात्मा की आवाज़ है दिल की, फिर अंदर से ही आ जाती है कि नहीं नहीं ये ठीक नहीं, ये करना चाहिए, तो आप डिसीजन वैसा ले लेते हैं। कई बार आप उसी तरह की परिस्थिति कहीं बनी तो क्या हुआ, उसको भी एक बार नज़र मार लेते हैं।
हम्म।
तो ये ये बड़ी अलग चीज़ है क्योंकि हर चीज़ एक फार्मूले पे नहीं होती। जैसे आज ही मैंने, मुझे लगता है उदाहरण देना चाहिए नहीं देना चाहिए, एक मर्डर हो गया एक ज़िले में, मैं बेचैन था, मैंने कहा कि मुझे चाहिए अपराधी और नहीं मिले तो ठीक नहीं होगा, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा।
अब मतलब कई बार ऐसी चीज़ें आपको करनी पड़ती है।
हम्म। तो इसको जैसे इस पे एक Crime के ऊपर मेरा क्वेश्चन है। रिसेंटली अभी इंदौर में मैंने देखा था, न्यूज़ आई थी कि किसी ने जो म्यूनसिपल पार्टी के जो सफाई वाले भैया आते हैं उनके ऊपर गन लगा दी थी क्योंकि उनका कुछ गाना बजाने का कुछ इशू हो गया था या थोड़ी बहस हो गई थी। या रिसेंटली एक हुआ था कि एक इंदौर में एक म्यूज़िक कॉन्सर्ट हुआ था जहाँ पे एक आर्टिस्ट गाना गा रहा था और वहाँ पे किसी ने गन निकाल दी थी। तो ये और फिर एक थोड़ा टाइम पहले हुआ था कि एक बिजनेसमैन को एटीएम के बाहर मार दिया था। तो ऐसे जब इश्यूज़ आते हैं, बहुत डिफ़िकल्ट इश्यूज़ होते हैं, तो आप क्या करते हो इनके लिए, कैसे करते हो कि अब धीरे धीरे सेफ होते जाए सब?
देखिए, दो तरह की, दो तरह की चीज़ें करते हैं। एक ऑर्गेनाइज Crime होता है, जैसे आपने अगर सुना हो बचपन में आपके madhya pradesh के एक बड़े हिस्से में डकैत हुआ करते थे, बड़े बड़े, मलखान सिंह, पान सिंह, फलाना ढिमका, कितनी फिल्में बनती थी।
हम्म। हाँ।
मैं 2006 में मुख्यमंत्री बना और मैंने तय किया कि madhya pradesh में या तो डाकू रहेंगे या शिवराज रहेगा, दोनों एक साथ नहीं रह सकते। और विद इन ए ईयर सारे डकैत मार दिए या फिर पकड़े गए या आत्मसमर्पण कर दिया। आज तक कोई सूचीबद्ध गिरोह डकैतों का अब ऐसा आपको नहीं मिलेगा। छोटा मोटा Crime होता है, हमने ख़त्म कर दिया, क्योंकि वो मुझे लगा कि खड़े करके लाइन में गोली मार दे तो ऐसे लोगों को जिंदा रहने का हक ही नहीं है।
हम्म।
सिमी का नेटवर्क था यहाँ ज़बरदस्त, विशेषकर मालवा और उस इलाके में। हमने तय किया इसको ध्वस्त करना है, ध्वस्त किया। आपको पता है कि सिमी के लोग जेल में बंद थे और जेल तोड़ के भागने की जरूरत की थी, ज़्यादा दूर नहीं भाग पाए, एन-, एनकाउंटर में मार दिए गए। तो उस समय कड़े डिसीजन लेने पड़ते हैं आपको कई। तो एक जो ऑर्गेनाइज Crime है, नक्सल वाले मामले में हम बिल्कुल स्पष्ट है कि ये नहीं चल सकता।
हम्म।
लेकिन कुछ होते हैं समाज में सामान्य अपराध, परिस्थिति बस झगड़ा हुआ मार दिया, गुस्से में मार दिया, छोटे मोटे Crime है, तो उनको फिर अलग ढंग से जैसी परिस्थिति पैदा होती है वैसा लेना पड़ता है।
हम्म।
लेकिन कुछ हम फैसले करते हैं, जैसे सबसे पहले madhya pradesh ने फैसला किया कि अगर मासूम बिटिया के साथ कोई दुराचार करेगा तो उसको फांसी की सज़ा मिलेगी। हमने सबसे पहले फैसला किया, क्योंकि किसी को हक नहीं बेटी की ज़िंदगी बर्बाद करे, ऐसे लोगों को जीने का हक नहीं है।
हम्म।
तो उस पर फिर हमको कुछ डिसीजन ऐसे लेने पड़ते हैं, नए कानून बनाने पड़ते हैं। सामान्य रूप से देखें तो कुछ ना कुछ जिंदा समाज में Crime होते रहते हैं, लेकिन बाय एंड लार्ज madhya pradesh शांति का टापू है, लेकिन कुछ घटनाएं घटती है तो उस पर एक्शन लेते हैं।
स्टार्ट कहाँ से हुआ? आप politics में आए कैसे, आप लीडरशिप में कैसे आए? एकदम स्टोरी ज़ीरो से स्टार्ट करो कि क्यों सोचा, पहले ही सोचा था स्कूल से या बचपन से कि मैं एक दिन बड़े होकर लीडर बनूँगा?
नहीं, पहले तो हमने ये सोचा था, मेरा गांव है नर्मदा जी के किनारे, नर्मदा जी बहुत पवित्र नदी है, गंगा सिंधु कावेरी यमुना चा सरस्वती रेवा महानदी गोदावरी, तो रेवा मतलब नर्मदा। और अक्सर साधु संत धार्मिक प्रवृत्ति के लोगों का आना जाना रहता था। और मेरी धर्म में रुचि जागी और मुझे लगता था कि भगवान की भक्ति करनी चाहिए। मेरे आदर्श थे ध्रुव, ध्रुव जब अपने पिताजी की गोद में बैठे थे तो सौतेली माँ ने उतार दिया था। जब ये रोए तो माँ ने कहा कि बेटा तू भगवान की गोद में बैठना। ध्रुव भक्ति करते थे। तो मेरे मन में लगता था मुझे ध्रुव जैसा बनना है, भगवान को प्राप्त करना है। और मैं गांव के आसपास पड़त जमीन पड़ी रहती थी जहाँ पेड़ होते थे, खेत नहीं होते थे गाय बैल भैंस के लिए, तो वहाँ ध्यान लगाने की कोशिश करता था और सोचता था कि मैं ध्रुव की तरह भगवान की गोद में बैठ जाऊँ। यहीं से फिर प्रवृत्ति बनी कि हम धार्मिक किताब पढ़े, तो मैंने गीता जी का अध्ययन किया। कुछ समझ में आती थी, कुछ समझ में नहीं आती थी। गीता जी भी मिली आ, इस ढंग से मुझे कि दादाजी का स्वर्गवास हुआ था, तो हमारे यहाँ कर्मकांड होता है, ब्राह्मणों को देने के लिए कई चीज़ें उसके बाद दी जाती है, उनमें गीता जी की प्रति भी दी जाती है, तो वो कुछ प्रतियाँ बच गई थी, एक मेरे हाथ लग गई।
हम्म।
मैंने पढ़ने की कोशिश की, कुछ समझ में आती थी नहीं आती थी, लेकिन जिद करके मैं पढ़ता रहा पढ़ता रहा और अंत में दिमाग में ये बात बैठ गई कि ये मानव जीवन कुछ करने के लिए है, केवल पेट भरने के लिए और जनसंख्या बढ़ाने के लिए नहीं है। कुछ ऐसा जिससे जीवन सफल और सार्थक हो। फिर मैं विवेकानंद जी को पढ़ने लगा, आचार्य श्री राम शर्मा जी जिन्हें गायत्री परिवार की स्थापना की उनको पढ़ने लगा, और उसी में से फिर कई चीज़ें मेरे दिमाग में आई। बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैं पहला आंदोलन जो मेरा था जब मैं सेवन्थ क्लास में पढ़ता था, हमारे गांव में दो क्लास रहती थी।
हम्म।
अब मैं लंबा तो नहीं कर रहा,
हम्म नहीं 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 बिल्कुल से बताओ।
हमारे यहाँ किसान थे और खेती पे काम करने वाले मजदूर, हम किसान वर्ग से आते थे।
हम्म।
उस ज़माने में ये बात मैं कह रहा हूँ लगभग पचास साल पहले की, मैं अब सिक्सटी फोर का हो गया हूँ। मेरे बचपन में जब मैं सेवन्थ क्लास में पढ़ता था, तो जो हमारे हरवाहे और चरवाहे दो वर्ग होते थे। चरवाहा मतलब जो पशुओं को चराता था और हरवाहा मतलब जो हल जोतता था, खेत में काम करता था।
हम्म।
तो उनको मजदूरी बहुत कम मिलती थी, काम के घंटे बहुत ज़्यादा थे, सवेरे से लेकर रात तक जी तोड़ परिश्रम करना पड़ता था और उनको मजदूरी मिलती थी ढाई पाई।
हम्म।
पाई मतलब एक बर्तन होता था जिसमें भर के गेहूं और नाप के देते थे, पैसे नहीं देते थे, गेहूं देते थे।
दे देते।
तो मुझे लगता था कि सवेरे से लेकर रात तक हाड़ तोड़ मेहनत करवाते हैं और ढाई पाई देते हैं। एक दिन सर्दी के दिन थे, हम लेटे थे, मैंने उठने की कोशिश की तो दादी माँ ने और रजाई में मुझे डाल दिया, सो जा ठंड लग जाएगी। लेकिन बुद्धा करके चरवाहा था, वो लेट आया तो उसको मेरे चाचा जी ने बहुत डांटा और जैसे शब्दों का उपयोग किया उससे मेरी आत्मा विदीर्ण हो गई, इतनी देर से आया है फलाना। मुझे लगा कि ये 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 अन्याय क्यों, तू रजाई में दब के सो और तू देर से क्यों आया। तब से मन थोड़ा विद्रोही हुआ कि यार ये तो गलत है, ये नहीं होना चाहिए। तब छोटा था, कुछ नहीं कर सकता था।
हम्म।
सेवन्थ में मैंने भोपाल में चौथी पास करके आ गया, यहाँ पढ़ने लगा भोपाल में, क्योंकि गांव में किसान की इच्छा ही होती कि बेटा बेटी कोई डॉक्टर बन जाए, सरकारी नौकरी मिल जाए।
हम्म।
<clears throat> लेकिन मेरी चेतना और जागृत हुई।
तो मैंने गांव के मजदूर मंदिर पे इकट्ठे किए, छोटा था, कम इकट्ठे हुए, और मैंने कहा ये ढाई पाई बहुत कम है भाई, पाँच पाई मिलना चाहिए। तो उनका भैया कैसे मिल सकती है, काम बंद कर दो। मैंने कहा किसान कौन से काम करवाएंगे, फसल तो कटवानी है, तो ये मजदूरी बढ़ा देंगे।
हम्म।
तो उस समय गांव में बिजली नहीं होती थी, एक पेट्रोमैक्स गैस बत्ती हम लोग बोलते थे, वो जलाई, एक मजदूर के सर पे रखी और पच्चीस एक मजदूर और मेरे साथ, और नारे लगाते हुए हम लोग आगे बढ़े, ढाई पाई लेंगे, ढाई पाई नहीं पाँच पाई लेंगे, नहीं तो काम बंद करेंगे।
हम्म।
और हम जैसे ही जुलूस मेरे घर के पास पहुंचा तो मेरे चाचा जी लाठी लेके निकले और जो उनने लट घुमाई, आओ मैं देता हूँ पाँच पाई, तो मजदूरों ने दौड़ लगा दी, मैं पकड़ा गया।
हम्म।
उसके बाद मेरी ऐसी धुनाई हुई <laughs> और गांव से फिर पकड़ के फिर शहर भेज दिया गया भोपाल कि ये तो बिगाड़ रहा है मजदूरों को। लेकिन ये तड़फ थी, वो तब की थी, और तब से मन में लगता था कि नहीं कुछ करना है, कुछ करना है, कुछ करना है। वहाँ से सफ़र शुरू हुआ।
फर्स्ट टाइम कब एक प्रॉपर लीडरशिप रोल पे आए, कब एक अथॉरिटी मिली?
देखिए मैं तो बचपन से काम करता रहा। मैं यहाँ आया फोर्थ क्लास पास करके फिफ्थ में या मॉनिटर बन गया क्लास में।
हाँ। हम्म।
इसके बाद मैं स्कूल में, मॉडल स्कूल है यहाँ टीटी नगर, तात्या टोपे नगर में, वहाँ मैं पढ़ा, वहाँ मैं प्रेसिडेंट बन गया स्कूल का, क्योंकि कुछ करना है, जहाँ चाह होती वहाँ राह को निकलना पड़ता है, तो मैं तो एक्टिव था।
हम्म। हाँ।
और उसी समय जेपी का मूवमेंट चला, महंगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार और गलत शिक्षा पद्धति के खिलाफ।
ओके।
तो मुझे लगा कि ये सही आंदोलन है, इसमें कूदना चाहिए। तो मैं जेपी मूवमेंट में जब मैं इलेवेंथ में था, मैं कूद गया।
इलेवेंथ क्लास में।
हाँ, इलेवेंथ क्लास में। और हम अलग अलग गूंजे धरती और आकाश, देश का नेता जयप्रकाश, उस समय के जो प्रमुख नारे थे वो सब हमने शुरू किए और जेपी मूवमेंट में जुड़े।
हम्म।
उसी समय एक बाई इलेक्शन हुआ यहाँ, जिसमें स्वर्गीय बाबूलाल गौर जो madhya pradesh के मुख्यमंत्री बने, वो जनता उम्मीदवार, जेपी उम्मीदवार के रूप में लड़े।
हम्म।
तो मैं प्रेसिडेंट था, मेरे पास टीम भी थे बच्चों की। तो हम बच्चों ने बहुत काम किया उस चुनाव में। तो मेरी bjp जब जनसंघ थी तो लीडर्स से काफ़ी जान पहचान हो गई।
हम्म।
वो लोग मुझे लाड़ भी करने लगे, क्या लड़का बड़ा प्यारा है, ये बड़े काम का है। <laughs> तो ऐसे करके शुरुआत, स्टार्टिंग हमारी ऐसे करके हुई।
स्टार्टिंग हुई।
बाद में इमरजेंसी लगी, इमरजेंसी का विरोध किया तो मैं जेल चला गया। सत्रह साल की उम्र में मैं जेल में था इमरजेंसी में, और साढ़े नौ महीना मैं जेल में रहा। आखिर के जेल से निकल के फिर हमने जनता पार्टी का काम किया। उसके बाद फिर मैं ए बी वी पी, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद, मुझे लगा कि ये ठीक है। जेल में दरअसल मैंने काफ़ी अध्ययन किया, साढ़े नौ महीना जेल में रहे तो स्वामी विवेकानंद को भी पढ़ा, महर्षि दयानंद सरस्वती को भी पढ़ा, गीता जी की अलग अलग लोकमान्य तिलक की गीता रहस्य पढ़ी।
हम्म।
तब जीवन की दिशा तय हो गई कि शिवराज कुछ करना है यार।
हम्म।
पिताजी चाहते थे डॉक्टर बनना है, मैंने कहा अब डॉक्टर फाक्टर नहीं बनना, अब तो कुछ करना है देश के लिए, समाज के लिए, लोगों के लिए। तो वहाँ से ये दिशा तय हो गई। बाद में फिर ए बी वी पी के बाद युवा मोर्चा, युवा मोर्चे के बाद सफ़र आगे बढ़ता चला गया।
धीरे धीरे बढ़ता गया। इसमें मुझे एक छोटा सा जोक याद आ रहा है कि जो लोग जेल जाते हैं वो अच्छे लीडर्स बन जाते हैं आगे चल के। <laughs> ने नेल्सन मंडेला के साथ भी जर्नी हुई थी, महात्मा गांधी जी के साथ भी जर्नी हुई थी, आपके साथ भी हुई थी। वेल, इसके अलावा मुझे आपको क्या लगता है कि आप फ़िलासफ़ी में, जैसे आपने गोल्ड मेडलिस्ट है आप, ठीक है, तो आपको फ़िलासफ़ी वाइज क्या लगता है कि लीडर्स बॉर्न होते हैं, पैदा ही होते हैं लीडर्स, कि वो बनते हैं? क्योंकि आप जैसे बता रहे हो कि आपको जब आप सेवेंथ स्टैंडर्ड में थे, सेवेंथ क्लास में थे तब से था, फिर आप मॉनिटर भी बने तो बचपन से था, तो ये पैदा होते से ही लीडर बनने का रहता है कि कुछ एक तड़प है कि यार मुझे लीडर बनना।
देखिए, मैं ये मानता हूँ कि जन्म से नहीं, कर्म से ही हम लोग बनते हैं, कुछ भी बने। आपके मन में अगर संवेदनाएं हैं तो विचार तो आपके दिमाग में आते हैं। कई बार अगर वो विचार आप आत्मसात करके दृढ़ता से उस विचार को क्रियान्वित करने आगे नहीं बढ़ते तो विचार खत्म हो आता है कि ये करना चाहिए और ख़त्म हो जाता है। लेकिन अगर आपने ठान लिया कि नहीं नहीं ये तो ठीक चीज़ है, करना है, सोचा और लगा कि करना है और आप उतर गए मैदान में, तो आप बड़ा काम कर डालते हैं।
हम्म।
तो अब ये व्यक्ति व्यक्ति में अंतर हो सकता है कि अच्छा करने का कई सोचते हैं, लेकिन सोचते हैं अरे कौन चक्कर में पड़े कुछ दिन के बाद। लेकिन आपके दिल दिमाग में बात बैठ गई और आपने करना शुरू किया, तो करना शुरू आप करते हैं तो आपका व्यक्तित्व बनता चला जाता है और लोग साथ जुड़ते चले जाते हैं।
हम्म। तो हम हम लीडर्स बनते हैं, पैदा नहीं होते।
मुझे लगता है कि पैदा नहीं होते, बनते हैं, लेकिन इतना तो मूल पिंड में कुछ होता है।
गॉट इट. तो फिलोसफी में जैसे एमए किया, तो एजुकेशन कितना ज़रूरी है politics में कि नहीं है politics का इतना ज़्यादा तड़प?
नहीं, मैं मानता हूँ एजुकेशन न केवल politics में बल्कि ज़िंदगी में ज़रूरी है। देखिए, शिक्षा के तीन उद्देश्य होते हैं। ज्ञान देना, ज्ञान आपको दिशा देता है, आप, आप सत्य क्या है, आप जब पढ़ते हैं तो आप समझते हैं, आप पढ़ोगे ही नहीं तो पीढ़ियों से संचित ज्ञान से आप परिचित ही नहीं होगे, तो आप आसपास के वातावरण में जो आपको दिखता है वैसे करते चले जाओगे।
हम्म। हम्म। बनते चले जाओ।
इसलिए ज्ञान दे प्राप्त करना, लेकिन शिक्षा दूसरी चीज़ और देती है, कौशल भी देती है। और तीसरी चीज़ अगर सही दिशा में शिक्षा दी जाए तो नागरिकता के संस्कार भी देती है।
और क्या क्या स्किल आपको लगता है कि politics में ज़रूरी है? तीन स्किल ऐसी जो एक यंग लीडर सुन रहा हो तो उसके लिए आपको क्या लगता है तीन स्किल्स जो बहुत ज़रूरी हैं?
तो मुझे लगता है कि तीन चीज़ें अगर आप पूछ रहे हैं तो नंबर एक, अंदर से महसूस करो, संवेदना। अगर दूसरे के दुख आपको व्यथित नहीं करते तो आप, आप कुछ नहीं कर सकते, फिर आप आर्टिफिशियल ऐसे ही करते रहेंगे नाटक नौटंकी। लेकिन दूसरे की तकलीफ आपके मन में वेदना पैदा कर दे अब मैं एक किस्सा आपको सुनाता हूँ। बेटा और बेटी में भेद किया जाता है भारत में, कई राज्यों में, अब कम हो गया, लेकिन इसके पहले बहुत गहरा था।
हम्म।
मैंने अपने गांव में अपने घर में देखा, मुझे ज़्यादा प्यार मिलता था, मेरी बहन को उतना नहीं मिलता था, क्योंकि वो बेटी थी। बेटा कुल का दीपक है, बुढ़ापे की लाठी का सहारा, बुढ़ापे में लाठी का सहारा बनेगा कि लट्ठ मारेगा, कोई ठिकाना नहीं। लेकिन बात चुभ गई दिल में, ये गलत है। एक माँ की कोख से दोनों पैदा हुए, बेटा और बेटी, बेटी द्वयम दर्जे की मानी जाएगी क्या? और वो तकलीफ बढ़ते बढ़ते मैंने देखा कि पति पत्नी में झगड़ा हुआ गांव में, पति ने उठाया थप्पड़ मार दिया पत्नी को, या लठ उठाया लठ मार दिया। दौड़ते हुए पत्नी दूसरे घर में बचने घुस रही है। औरत की ये व्यथा ने मुझे इतना व्यथित कर दिया कि मुझे लगा कि नहीं, कुछ करना चाहिए, ये नहीं चलने देना चाहिए किसी भी कीमत पे। तो आप अंदर से महसूस करते हो कि नहीं, आप हंस रहे हैं कि वो पिट रही है, अपना उसका आदमी मार रहा है। एक भाव ये हो सकता है, एक भाव ये हो सकता है कि बेटा तो श्रेष्ठ है यार, उसमें क्या दिक्कत है, मेरा पहला अधिकार है, मैं भाई हूँ। लेकिन एक ये होता है जो आपको बेचैन कर दे। पहली चीज
अंदर
जो लोगों की तकलीफ से आपको बेचैन कर दे, नहीं नहीं ये गलत है, इसको बदलूंगा मैं। दूसरी चीज फिर उस चीज, उस परिस्थिति को बदलने का मन में संकल्प पैदा होगा, नहीं मैं इसको बदलूंगा। केवल तकलीफ से क्या है, तकलीफ फिर भूल गए, लेकिन आपने तय कि नहीं मैं इसको बदलूंगा।
हम्म।
और तीसरी चीज ये होनी चाहिए कि उसको बदलने के लिए जी जान लगा दूंगा, चाहे कुछ हो जाए। ये तीन चीजें होंगी तो आप बड़ा काम करोगे, आप सही अर्थों में लीडर बनोगे।
तो ऐसी ऐसी एक मुझे बात बताओ कि जो ये सुन रहा है और किसी को लग रहा है कि दूसरों की जो पीड़ा है, जो दूसरों का दुख है, मुझे वो सॉल्व करना है और मैं खड़ा रहूँगा और मैं ये संकल्प लेता हूँ कि करूँगा, और अब वो एक अपने पाथ पे स्टार्ट हो गया है, कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई देख रहा है, वो स्टार्ट हो गई है या स्टार्ट हो गया है, वो उसने कर दिया शुरू। तो ऐसी कोई गलती जो आपको लगता है कि यार यंग लीडर को नहीं करनी चाहिए, जो आपने कभी अपने करियर में करी हो फिर पहले, तो आपको लगता है यार ये अगर इन दो तीन बातों का ध्यान रखेंगे तो वो सही रहेगा।
मुझे लगता है कि जो तीन चीज़ें मैंने बताई,
हम्म।
गलती तो ये होती कि बीच में हम किसी से प्रभावित होके, परेशानी से विचलित होके हम रास्ता छोड़ दें कि कौन परेशान हुई, तो बड़ा कंटकाकीर्ण मार्ग है। वो जो डिगने वाली चीज़ रहती है, कई बार पॉपुलैरिटी आपको डिगा देती है।
रास्ता बदलने पर मजबूर कर देती। मैं मानता हूँ भगवान श्री कृष्ण ने गीता में जब अर्जुन ने पूछा था कि सात्विक कार्यकर्ता, कार्यकर्ता कह लीजिए, नेता कह लीजिए, कौन,
हम्म।
तो उन्होंने कहा था मुक्त संगो अनहमवादी धृति उत्साह समन्विता सिद्धि असिद्धियो निर्विकारा कर्ता सात्विक उच्यते। मुक्त संग मतलब अगर आपने तय किया कि ये काम मैं करूंगा तो आप ना किसी से राग रखेंगे ना किसी से द्वेष रखेंगे, जो योग्य होगा उसको आप काम देंगे। संग से युक्त का मतलब यह है कि किसी ने पैर छुए, आपने लगा कि यार ये तो मेरा फॉलोअर है तो ये अक्षम भी हो तो इसको आगे बढ़ाओ, नहीं, मुक्त संग हो, रास्ते में कई साथियों की जरूरत पड़ेगी, योग्यता के अनुसार काम दो। अनहमवादी, कभी घमंड मत करो, अहंकार नहीं आना चाहिए कि नहीं अब मेरे आसपास तो लोग हैं। धृति मतलब धैर्य। कई बार क्या होता है कि आप चीज तय करते हैं, आसानी से थोड़ी होती है, असफल होते हैं आप, असफल हो के आप निराश हो जाएं तो आपका काम खत्म।
हम्म।
लेकिन अगर असफल हो गया तो दोबारा प्रयास करो, तीसरी बार करो, ट्राई ट्राई अगेन। और उत्साह, कई बार मन मर जाता है यार क्या बहुत परेशान हो गया, छोड़ो छोड़ो, उत्साह खत्म हुआ तो आप खत्म हो गए। हृदय हमेशा मन उत्साह से भरा होना चाहिए, मन के हारे हारे, मन के जीते जीत। तो ये चीज़ें रहनी चाहिए।
कभी आपको ऐसा लगा है इतना लंबा इतने टाइम से आप कर रहे हो, तो कभी ऐसा हुआ है कि हो गया यार अब मेरा उत्साह थोड़ा कम हो गया, कभी कभी ऐसा लगा कोई दिन?
नहीं, जब तक देखिए, जब तक सांस है तब तक काम करना है। काम क्या करना है ये अलग बात है, मतलब ये एक ही काम आप करते रहेंगे ये नहीं, काम अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन जिंदगी काहे के लिए जी।
हम्म।
मुझे वो प्रसंग याद आता है यक्ष और युधिष्ठिर का। आपको पता, मैं विस्तार में नहीं जाऊंगा पूरे। पांचों भाई और द्रौपदी जा रहे थे, प्यास लगी तो जैसे पानी लेने छोटे को भेजा, उसके बाद भेजा, सब पांडव गए युधिष्ठिर को छोड़ के।
हम्म हम्म हम्म।
और यक्ष ने कहा कि पहले मेरे सवाल का जवाब दो, उसके बाद पानी पियो, लेकिन चार भाइयों ने पी लिया और मृत्यु हो गई। इसके बाद युधिष्ठिर पहुंचे और यक्ष ने वही बात कही तो युधिष्ठिर ने कहा सवाल पूछो। सवाल कई पूछे, लेकिन एक सवाल जो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है और जो मुझे और बेहतर काम करने की प्रेरणा देता, वो सवाल था कि दुनिया में सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है? तो युधिष्ठिर बोले, मनुष्य पैदा होता है खेलता है, कूदता है, थोड़ा बड़ा होता है, पढ़ता लिखता है, किशोर होता है, जवान होता है, शादी होती है, फिर बूढ़ा होता है और फिर मृत्यु हो जाती है। जो आया है उसे जाना है, मृत्यु अवश्यम भावी है, लेकिन व्यवहार ऐसा करता है जैसे इस दुनिया से कभी जाना ही नहीं हो। ये सबसे बड़ा आश्चर्य है। भाई मैं हूँ, आप हो, मैं 64 इयर्स का हूँ, कितने साल जीऊँगा जी? 10 साल, 12 साल, 15 साल। मैं क्यों एक एक, एक क्षण भी व्यर्थ गंवाऊं? जब तक सांस चल रही है, हाथ पांव चल रहा है, मैं बेहतर से बेहतर काम करता रहूं। ये चीज़ आपको थकने नहीं देगी।
इस क्वेश्चन से मुझे आया, मुझे भी आपसे एक क्वेश्चन है कि आपको क्या लगता है कि सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है इसके अलावा आपके करियर में अभी तक?
<laughs> मैंने तो इसी को आश्चर्य माना कि आदमी सचमुच में, आप देखिए कि खैर उसको एक्सप्लेन करने मैंने कर ही दिया है, लेकिन बाकी तो मुझे आश्चर्य ऐसा कुछ नहीं लगता।
हम्म।
आश्चर्य कई बार थोड़ा सा यही लगता है कि जो मैं केवल राजनीति के क्षेत्र में काम करने वाले कार्यकर्ताओं की नहीं कह रहा, आम आदमी भी माया और भ्रम में जीता रहता है।
हम्म।
मुझसे बड़ा कौन है, मैं देख लूँगा, मैं तुम्हें ठीक कर दूंगा, मुझे जानते नहीं हो, मैं कौन हूँ। यार तुम्हारे कहने से पत्ता तो हिल नहीं सकता। आप इस कितने भ्रम में हैं, जरा सा कुछ बात तो जानते नहीं हो मैं कौन हूँ। अब यही मुझे लगता है कि हम इस पूरे ब्रह्मांड में देखिए धरती कितनी सी है,
हम्म।
सूरज चंद्रमा एक थोड़ी है, आकाश गंगाएं कितनी आकाश गंगा, कितने सूरज चंद्रमा हो गए।
हम्म।
मनुष्य तो अभी केवल चंद्रमा पे पहुंच पाया, मंगल पे पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, उतरे आदमी नहीं उतरा अभी।
हाँ।
लेकिन आप व्यवहार में देखिए, आप हम कैसा व्यवहार करते हैं, तो ये मुझे आश्चर्य लगता है, क्यों करते हैं। अरे प्रेम से रहो, गले मिलो, सबको साथ लो।
सर अब आते हैं women empowerment पे। वो ये हमने देखा है, जितने madhya pradesh के लोग हैं सबने देखा है कि आपका फोकस बहुत ज़्यादा रहता है। और आपने एक अभी पर्सनल स्टोरी भी बताई कि आपने घर में ही देखा, इसकी वजह से आपको लगा कि यार मुझे इसके लिए कुछ करना चाहिए। तो आप जब से आए थे तब से आज तक में क्या चेंजेस आए, आपने क्या देखा है कि यार मैं बहुत प्राउड हूँ ये दो तीन चीज़ों की वजह से जिसमें madhya pradesh में मैंने महिलाओं के लिए ये किया?
देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये कि जो वेदना मैंने आपको बताई थी, उसी वेदना ने मेरे दिल में संकल्प पैदा किया कि कुछ करना चाहिए। मैं एक गांव में सामूहिक विवाह सम्मेलन था, मैं कुछ एम एल एम पी कुछ नहीं था, लेकिन मैं जाना जाता था।
हम्म।
क्योंकि बोलता था, दौड़ता, मैंने बताया एक्टिव था मैं।
हाँ।
तो चीफ गेस्ट के आने में देर थी तो लोगों ने कहा कि इनको खड़ा कर दो शिवराज को, ये वो टाइम काटू भी वक्ता की ज़रूरत पड़ती है ना बीच में, तो उनका ये लड़का अच्छा बोलता है, खड़ा कर दो।
हाँ।
तो मेरा प्रिय विषय वही था कि भाई बेटा बेटी में भेद मत करो, बेटी को भी आने दो, बेटी के बिना दुनिया नहीं चलती, बेटी है तो कल है। एक बूढ़ी अम्मा खड़ी हो गई, बड़ी बात कर रहा, बेटी को आने दो, बेटी को आने दो। बेटी आई और बड़ी हो गई और शादी करनी पड़ी तो दहेज का इंतजाम तू करवाएगा। अब इस बात ने मेरे मन पर गहरा असर डाला। मुझे लगा शिवराज भाषण वाषण से नहीं होना रहे, जब तक जमाना बेटी को बोझ मानेगा बेटी कोख में मारी जाती रहेगी, कोख कत्लखाना बनता रहेगा। और तभी मेरे दिमाग में एक बात आई कि बेटी को बोझ मत रहने दो, बेटी को वरदान बनाने की कोशिश करो। सेक्स रेशियो अगर आप देखेंगे, ज़्यादा दूर की बात नहीं कर रहा, दो हज़ार ग्यारह बारह में madhya pradesh में 912 बेटियां पैदा होती थी हज़ार बेटों पर, और लगातार घट रहा था। ये चिंता का, पीड़ा का विषय था। बेटियां कोख में मारी जा रही थी। वरदान कैसे बनाए? एक तो तरीका था अवेयरनेस, तो अवेयरनेस से केवल चलता नहीं काम। मैं एमएलए बना 90 में, 90 में पहली बार मैं विधायक बना। मैं पदयात्रा कर रहा, मैं पैदल भी बहुत चला हूँ, इसलिए पापा वाला भैया भी कहते हैं लोग। तो एक गांव बोरना, वहाँ मैं पहुँचा तो गांव के लोगों ने कहा भैया एक बेटी है जिसके माता पिता नहीं है, शादी के लायक हो गई है। गांव में ऐसे ही बोलते शादी लायक हो गई।
हम्म।
लड़की तो हमने, लड़का तो हमने ढूंढ लिया, लेकिन पैसा ही सब कुछ नहीं है, वो तो अनाथ बेटी है, सरकार से पैसा दिला दो। तो मैंने पूछा शादी कब है? बोले परसों है। अब सरकारी सहायता परसों तो मिल नहीं सकती।
हम्म।
तब मेरे मन में पैदा हुआ कि यार तुम करो शादी, एमएलए बन गए हो तो तुम भी तो अभिभावक हो। उस बेटी की मैंने पहली शादी की और शादी के बाद जो आनंद मिला तो मेरे मन में संकल्प पैदा हो गया कि यार यहीं से शुरू करो, बेटी की शादी को बोझ नहीं रहने देंगे, तो गरीब बेटियों की शादी करो। तो मैं अपने मित्र मंडली के साथ मिलके कभी 21, कभी 35, कभी 31 शादी करने लगा। 2005 के अंत में मैं मुख्यमंत्री बन गया। मैंने पहली योजना बनाई, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, और तय किया madhya pradesh की धरती पर जितनी निर्धन बेटियां हैं उनकी शादी अब मैं करूंगा, bjp की सरकार करेगी। मास मैरिजेज, लाखों की तादाद में शादियां हो रही है। शादी बोझ ना बने मेरा संकल्प था। फिर मेरे दिमाग में आइडिया आया कि बेटी को ऐसा कुछ करना चाहिए कि वो लखपति हो madhya pradesh में, बोझ कब नहीं मेरे जब उसके पास पैसे होंगे।
तो मैंने अफसर बुलाए और मैंने कहा कि यार ऐसी योजना बनानी कि बेटी लखपति पैदा होते ही बन जाए। तो अफसरों ने तो थोड़ा सा व्यंग्यात्मक दृष्टि से एक दूसरे को देखा, फिर लगा कि नया नया जोश है, नया बनाए तो दो चार दिन में ठंडा हो जाएगा, जब सरकार की वास्तविकताएं समझेगा तो। लेकिन मैंने जिद पकड़ ली कि वो नहीं रहने देना, लखपति बनाना है। और फिर मेरे दिमाग से निकली लाडली लक्ष्मी योजना, जिसमें हमने तय किया कि बेटी अगर पैदा होगी तो दो बेटियों तक, हमने पॉपुलेशन कंट्रोल को भी जोड़ा उससे।
हम्म। हम्म।
बेटी के नाम पे हम तीस हज़ार रुपये के बचत पत्र खरीद के जमा कर देंगे, सरकार के खजाने से पैसा दे देंगे। और उसको मैंने शिक्षा से जोड़ा। पाँचवीं पास करके छठवीं में जाएगी तो दो हज़ार, आठवीं करके नौवीं में जाएगी तो चार हज़ार, दसवीं पास करके ग्यारहवीं में जाएगी तो छः हज़ार, बारहवीं में छः हज़ार, और बड़ी हो जाएगी इक्कीस साल की तो एक लाख। तो ये योजना बनी लाडली लक्ष्मी योजना। और अलग अलग राज्यों ने फिर इस योजना को किसी न किसी रूप में अपनाया। आज मेरी चवालीस लाख नब्बे हज़ार लाडली लक्ष्मी बेटियां madhya pradesh की धरती पर हैं, चवालीस, जिनका पूरी व्यवस्था मैंने की।
वाह।
फिर अभी आने के बाद कॉलेज में एडमिशन लेगी तो साढ़े बारह हज़ार, ग्रेजुएशन करेगी तो फिर साढ़े बारह हज़ार। और अब मैं ये तय कर रहा हूँ कि लाडली लक्ष्मी अगर नीट के माध्यम से मेडिकल कॉलेज में जाएगी या जेई मेंस के माध्यम से इंजीनियरिंग कॉलेज में जाएगी, क्लैट के माध्यम से लॉ कॉलेज में जाएगी, तब भी उनकी फीस मम्मी पापा नहीं मामा भरवाएगा। तो ये लगा कि अब उसके बाद आप देखिए सेक्स रेशियो 912 से बढ़ के 956 हो गया। अब बेटी बोझ नहीं मानते madhya pradesh में, और हज़ार पे जब तक हज़ार पैदा नहीं होंगी तब तक मैं चैन नहीं लूँगा।
वाह।
लेकिन और भी कई चीज़ें देखिए, अभी अभी एक काम और मैंने किया 2006 में, सामाजिक और राजनीतिक सशक्तिकरण के लिए ज़रूरी था कि महिला घर से बाहर निकले।
बिल्कुल।
निकलने नहीं, आप तो इंदौर में रहे बचपन में, आसपास के गांव में घूंघट करो, घर में चलो।
हम्म।
मैंने तय किया कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के चुनाव में 50% सीट रिजर्व रहेगी बहनों के लिए, बेटियों के लिए। जब मैंने किया ये फैसला तो बड़ा विरोध हुआ, अरे औरतें क्या करेंगी। लेकिन आज मुझे खुशी है कि इंदौर में ही आपने देखा मेयर ने कैसा काम किया महिला के रूप में। यहाँ मालती राय मेयर है, महिला है। 50% से ज़्यादा मेयर, जिला पंचायत, जनपद पंचायत की अध्यक्ष, सरपंच, पंच, कारपोरेटर महिलाएं। अब महिलाएं जब एम्पावरमेंट हुआ तो निकली, पहले निकलने नहीं देते थे।
हम्म।
अब महिला निकलती, पीछे एक सज्जन चल रहे होते हैं, बोलिए कौन है, बोलिए सरपंच पति है।
अब आप पूरा परिदृश्य बदल गया। एक काम हमने और किया कि प्रॉपर्टीज अक्सर पुरुष के नाम पर खरीदी जाती, मकान, दुकान, खेत।
हम्म।
हमने तय कर दिया कि भाई देखो, पुरुष के नाम पे खरीदोगे तो स्टाम्प शुल्क ज़्यादा लगेगा, महिला के नाम पे, बेटी या पत्नी के नाम पे खरीदो तो केवल एक परसेंट लगेगा। तो कई लोगों ने सोचा यार पैसा बचाने के लिए इनके नाम पर रजिस्ट्री करवा दो, तो उनके नाम मकान दुकान आने लगी, खेत आने लगे।
हम्म।
पहले कह देते निकल मेरे घर से, अब वो पलट के कहती मेरा भी घर है।
हम्म।
प्रधानमंत्री आवास योजना जैसी योजना में प्रधानमंत्री जी ने बहुत बढ़िया काम किया कि पति पत्नी दोनों के नाम से। फिर अभी अभी हमने एक योजना बनाई, लाडली बहना योजना,
ठीक है।
जो हमारी गरीब बहनें हैं। मैंने पहले बनाई बेगा, भारिया, सहरिया, जो बहुत पिछड़ी जनजातियां थी, कि एक हज़ार रुपये इनके खाते में डालो तो इस पैसे का सदुपयोग करेंगी, बच्चों के लिए दूध, दाल, सब्जी, फल, उसके परिणाम अच्छे आए।
हम्म।
तो madhya pradesh में हमने अब सब गरीब और लोअर मिडिल क्लास की बहनों के खाते में अभी दस जून से एक हज़ार रुपया डालना शुरू करेंगे। ये मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना, ऐसी दर्जनों योजनाएं महिला सशक्तिकरण के लिए। और महिला सशक्तिकरण मेरे लिए राजनीति नहीं है, दिल के दर्द से पैदा हुआ वो संकल्प है जो मेरे जीवन का मिशन बन गया है। स्त्री और पुरुष की समानता मेरे लिए जीवन का मिशन है।
हम्म।
हम कैसे पशुवत व्यवहार होने दे सकते हैं, हम कैसे भेद कर सकते हैं दोनों? ये सबसे बड़ा पाप है जिसको हम खत्म कर रहे हैं।
इससे मुझे दो इंसिडेंट्स याद आते हैं। एक तो जब मैं मेरे पापा के साथ हम लोग नई इंडस्ट्री लगाने का प्लान बना रहे थे और तब हमको ये सब्सिडी के बारे में पहली बार पता चला था कि अगर आप महिला के नाम पे इंडस्ट्री भी स्टार्ट करते हो तो madhya pradesh में काफ़ी सब्सिडी मिलती है, तो काफ़ी सब्सिडी मिलती है, तो आपका वो बहुत सही है।
जी हाँ,
और काफ़ी लोगों ने हमारे फ्रेंड सर्कल में हर जगह ये करना स्टार्ट किया कि उन्होंने अपनी मम्मी के नाम पे, अपनी बहन के नाम पे, अपनी वाइफ के नाम पे स्टार्ट करना स्टार्ट करी, क्योंकि लोन का इंटरेस्ट भी कम हो जाता है, सब्सिडी भी मिलती है, तो काफ़ी चीज़ें होती है। और सेकंड की जो आप बता रहे थे कि बहुत सारी महिलाओं की जो शादी कराना, राइट, तो वो मैं बचपन से देखते आ रहा हूँ, तो मुझे इतना नया नहीं लगता क्योंकि मेरे पापा और उनके ग्रुप में जो वो हैं वो लोग <clears throat> politics में नहीं है, कुछ नहीं है, बट पर्सनली अपनी कैपेसिटी में साथ में जुड़ के काफ़ी शादियाँ कराते हैं और उन लोगों का भी काफ़ी यही रहता है। तो मैंने ये बहुत क्लोजली देखा है। तो हो सकता है कहीं ना कहीं कि शायद ये madhya pradesh में, पूरे madhya pradesh में एक सेंटिमेंट है कि सब लोग ये करवाएंगे, ये बनेंगे, और ये लीडरशिप से टॉप बॉटम शायद आता है। तो थैंक यू सो मच ये करने के लिए।
नहीं सच है बिल्कुल।
अब मुझे ये बताओ, हम madhya pradesh की बात कर रहे हैं, एक नया फैक्ट पता चला मुझे कि आरबीआई ने रिसेंटली रिपोर्ट निकाली कि madhya pradesh इकलौती स्टेट है जिसका जीसीडीपी पिछले पाँच सालों में डबल हो गया है, पर कैपिटा इनकम डबल हो गई है हमारी।
ये सच है और मुझे कहते हुए बहुत संतोष भी है और गर्व भी है। जब मैंने सरकार संभाली 2005 में तो madhya pradesh का कुल बजट हुआ करता था लगभग इक्कीस हज़ार करोड़ रुपया। इक्कीस हज़ार करोड़ से एक लाख क्रॉस कराने में एक लाख करोड़ मुझे लगा 2012। दो लाख करोड़ का क्रॉस कराने में 2020 आ गया, 20-21। लेकिन तीन लाख मैंने क्रॉस कर, क्रा-, क्रॉस करवा दिया 2023 में। अब तीन लाख चौदह हज़ार करोड़ का बजट है हमारा। हमारी जीएसडीपी का साइज था इकहत्तर हज़ार करोड़ रुपया, आज हम पंद्रह लाख करोड़ के आसपास पहुंच गए हैं। पर कैपिटा इनकम थी तेरह हज़ार, हम एक लाख चालीस हज़ार पर पहुंच गए हैं। देश की जीएसडीपी में हमारा योगदान था पहले 3.6%, अब हम 4.8% पर पहुंच गए हैं। तो जितने पैरामीटर्स हैं उसमें madhya pradesh का प्रदर्शन एक्सलेंट है।
तो क्या सीखना चाहिए दूसरे स्टेट्स को या दूसरे देशों को madhya pradesh से? ऐसी दो तीन चीज़ बताओ कि जो यहाँ पे चेंज हुई है या ये बढ़ रही है, क्या खासियत है इधर कि जिसकी वजह से ये पर कैपिटा डबल हो गया? क्योंकि ये छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है कि आप पाँच सालों में डबल करते जा रहे हो।
देख, कुछ तो आपको पहचानना पड़ेगा कि हम प्राथमिकता किस काम को दें।
हम्म।
जैसे पहले टर्म में मेरी प्राथमिकता थी सिंचाई की व्यवस्था अगर हम नहीं बढ़ाएंगे, क्योंकि 65% पॉपुलेशन खेती पर निर्भर करती थी, तो जब तक किसान की हालत ठीक नहीं होगी तब तक हम लोगों की ज़िंदगी बेहतर नहीं कर सकते। तो मैंने सिंचाई की व्यवस्था युद्ध स्तर पे की। साढ़े सात लाख हेक्टेयर में सिंचाई होती थी 2005, अब बढ़ा के मैं 45 लाख हेक्टेयर तक ले गया। पैंसठ लाख हेक्टेयर पे मैं काम कर रहा हूँ, उसके आगे के भी टारगेट तय है। सिंचाई बढ़ते ही किसान की आमदनी तो ऐसी दम से डबल हुई, क्योंकि पहले अगर एक एकड़ में पाँच क्विंटल पैदा होता तो पच्चीस क्विंटल पैदा हो रहा है, जस्ट फाइव, मतलब पाँच गुना बढ़ गया, पाँच सौ प्रतिशत बढ़ गया।
पाँच गुना, या।
अब आप इंटरेस्टिंग देखिए, किसान के पास पैसा आया तो वो बाजार में गया, उसने सामान खरीदा, कपड़े खरीदे, दूसरी चीज़ें खरीदी, टीवी खरीदा, टू व्हीलर खरीदा, फ्रिज खरीदा, फोर व्हीलर खरीदा, तो दुकानें चली। दुकान चली तो कारखानों का माल उठा, कारखानों का माल उठा तो कारखाने का चक्का और चला, और चक्का चला तो पूंजी का निर्माण हुआ, पूंजी का निर्माण हुआ तो नए कारखाने लगे। देखिए पूरी की पूरी मैं पहचान गया कि शिवराज तुमको फोकस प्रारंभ में खेती पे करना पड़ेगा, तुरंत इफेक्ट इसका होगा।
हम्म।
और जो मैंने बताया उसका असर तेजी से होना शुरू हुआ। लेकिन केवल इतना नहीं, फिर अगले टर्म में प्राथमिकता बदली ट्वेंटी फोर बाई सेवन बिजली देना है, क्योंकि बिजली केवल लाइट नहीं है, बिजली मतलब कारखाना, बिजली मतलब इन्वेस्टमेंट, बिजली मतलब अच्छी शिक्षा, पूरी ज़िंदगी बदल देती है बिजली। तो 2013 में, पहले तो आपको पता है बचपन में आपने देखा होगा तीन चार घंटे बिजली आया करती थी, लाइट जाती थी।
लाइट चली जाती थी।
मैंने संकल्प किया 2013 में 24 घंटे बिजली दूंगा, दे दी। बिजली का उत्पादन बढ़ाया, उनतीस सौ मेगावाट की उपलब्धता से बढ़ा के अट्ठाईस हज़ार मेगावाट कर दी। तो ये प्राथमिकताएं तय की मैंने। फिर रोड नेटवर्क अगर ठीक नहीं है तो पहले आपने रोड देखे होंगे कभी बचपन में, madhya pradesh के रोड्स की क्या हालत थी, आज आप रोड्स देख लें madhya pradesh में चार लाख किलोमीटर शानदार सड़कें बना दी हम।
हम्म।
और अब Vindhya express way, Narmada express way, Atal express way, Bundelkhand express way सब बना रहा हूँ मैं। और एक एक्सप्रेस वे मतलब एक्सप्रेस वे नहीं, आसपास इंडस्ट्रियल टाउन खड़े हम कर रहे हैं, अलग अलग ऐसे सेंटर बना रहे हैं जहाँ बिजनेस, व्यवसाय, इंडस्ट्री पनपे। तो आप पहचान लो, अब जो मैंने किया वो हर प्रदेश की मैं बात नहीं कर रहा, यूरोप का कोई देश का प्रांत होगा तो वहाँ की प्राथमिकताएं अलग होगी।
हम्म। बिल्कुल सही है।
तो आवश्यकता देखते हुए प्राथमिकताएं जिनके कारण जल्दी अंतर आए वो हमने तय की।
सो, इस पे ना मुझे दो तीन क्वेश्चन है इंडस्ट्रियल बेल्ट पे और हम कैसे इंडस्ट्रीज़ बना रहे हैं, टूरिज़्म कैसे बना रहे हैं। पर उससे पहले एक क्वेश्चन था, मैं पढ़ रहा था इकोनॉमिक्स में कि जैसे दूसरे देश हैं बाहर, वो लोग ऐसा बोलते हैं जो बहुत ज़्यादा वेस्टर्न वर्ल्ड है, जिनकी जीडीपी हमसे ज़्यादा है, वो बोलते हैं कि अपना ध्यान खेती से हटाओ और खेती आउटसोर्स कर दो, क्योंकि हमारे जो एक एक इंसान का आउटपुट है वो दूसरी जगह लगाएंगे तो ज़्यादा इकोनॉमिक में वैल्यू ऐड होगी, ज़्यादा वो इनकम ला पाएंगे, क्योंकि एक खेत पे कम लोग चाहिए, हमें ज़्यादा लोग नहीं चाहिए। तो हम ऐसा फोकस क्यों करते हैं ज़्यादा खेती पे जब बाहर के लोग अगर हट रहे हैं तो?
हमको संतुलन बनाना पड़ेगा। पिछले साल क्या हालत हो गई, अन्न के लिए हाहाकार मचा दुनिया में। भारत से गेहूं का madhya pradesh से अकेले हमने वीट एक्सपोर्ट किया ट्वेंटी लाख मीट्रिक टन, और डिमांड थी लेकिन यहीं कम पड़ रहा था, इसलिए एक्सपोर्ट हम नहीं कर पाए। तो सरकार ने अपने देश की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया। देखिए, अनाज किसी कारखाने में नहीं बन सकता, सब्जियां किसी कारखाने में पैदा नहीं होगी, दालें किसी कारखाने में पैदा नहीं होगी।
हम्म।
तो आपको खेती तो करनी ही होगी, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा बोझ खेती पर ना हो। इसलिए जनसंख्या का भार खेती से हटाना चाहिए और दूसरे कामों में लगाना चाहिए, बात सच है, लेकिन सब खेती नहीं छोड़ सकते।
ओके, तो मैं इंदौर पे आता हूँ क्योंकि मैं इंदौर से हूँ और मैंने इंदौर में चेंज देखा है। जब स्वच्छ भारत अभियान चला था तो उस टाइम पे पूरे देश में एक वेव आई थी कि हर कोई साफ़ रखेगा, स्वच्छ रखेगा, लेकिन इंदौर बहुत क्लीन हो गया। इंदौर का हर इंसान पार्टिसिपेट करने लग गया कि ये मूवमेंट है और ये हमारे गर्व की बात है कि हमें इसको नंबर वन बनाना है। भोपाल में भी काफ़ी क्लीननेस हो गई। तो ऐसा क्या क्यों लगता है आपको, या क्या लगता है कि कौन से रीज़न की वजह से इंदौर, भोपाल, madhya pradesh यहाँ पे बहुत जल्दी हम लोग स्वच्छता की तरफ बढ़ गए और हमने नंबर वन बना दिया, क्लीननेस कर ली, दूसरे स्टेट्स में नहीं हो पाया?
इंदौर और भोपाल तो है ही स्वच्छता में बहुत आगे, लेकिन ओवरऑल madhya pradesh भी नंबर वन है। हमारे कई शहर कंपेरेटिवली बहुत अच्छे हैं।
हम्म।
हमने इसको जन आंदोलन बनाया। प्रधानमंत्री जी अद्भुत व्यक्ति हैं, उनके दिमाग में भी आई कि जन भागीदारी जब तक नहीं होगी तब तक सरकार अकेली नहीं कर सकती, नगर निगम नहीं कर सकता। मैंने जनप्रतिनिधियों की बैठक, रहवासी संघों के साथ मीटिंग्स, इंदौर में भी बैठना, भोपाल में भी बैठना, मार्केट में जो व्यापारी मार्केट जो बाज़ार चलाते हैं दुकानें, उनकी बैठक, स्टूडेंट्स की, पर्यावरणविदों की, स्वच्छ स्वच्छता के प्रति रुचि रखने वालों की, सबको हमने जोड़ा और जोड़ के एक जिद पैदा की कि हम अपने शहर को गंदा नहीं रहने देंगे, क्योंकि गंदगी के नुकसान यही है, गंदगी है तो बीमारियां भी है।
हम्म। हम्म।
तो धीरे धीरे वो मूवमेंट बनने लगा। हमने अकेला नगर निगम नगर पालिका से नहीं करवाया। इंदौर में पूरी ताकत से जनता ने तय कर लिया कि नहीं रहने देंगे शहर को गंदा। भोपाल की जनता ने भी काफ़ी हद तक किया, दोनों में टक्कर होती रही इंदौर भोपाल में। नंबर वन इंदौर तो नंबर टू भोपाल, कई बार ऐसी स्थिति भी आई। तो ये एक आंदोलन बन गया। लोगों को लगता है कि हमारा शहर स्वच्छ रहना चाहिए, और ये जिद जब तक आप पैदा नहीं करोगे तब तक नहीं हो सकता स्वच्छ।
तो अब आपको क्या लगता है अगली ज़िद madhya pradesh की क्या होनी चाहिए?
हम बहुत बदले हैं लेकिन कसर बहुत है। अभी एक लाख चालीस हज़ार पर कैपिटा इनकम कोई ज़्यादा थोड़ी है, पहले से अच्छे हो गए, काम बहुत करना है और काम करना है तो उसका रोड मैप भी तय है। जैसे मैंने कहा रोड नेटवर्क हो गया, दो शहरों में मेट्रो।
हम्म।
अब अगर मैं परिवहन की दृष्टि से देखें तो हाईवे मैंने बताई दिया आपको। अब मैं सोचता हूँ कि हम सीधे परिवहन के लिए आकाश मार्ग का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। जैसे भोपाल है, बड़े तालाब के ऊपर से ही केबल कार चल, चली जाए, रोप वे चलें,
हम्म।
उसका फ़ायदा ये होगा कि आप सड़क पे चलोगे नहीं, परिवहन का बोझ कम होगा तो सड़कें आपकी जो जाम लग जाता है वो बंद होगा। आप अगर बिजली के बारे में बात करें तो बिजली तो चाहिए, लेकिन क्लीन एनर्जी चाहिए हमको।
पर्यावरण बचाए रखते हुए तो हम अब सोलर पैनल पानी की सतह पे बिछा रहे हैं, ज़मीन पे तो बिछा ही रहे हैं, सोलर की तरफ बढ़े हैं, विंड की तरफ बचे हैं, लेकिन ओमकारेश्वर बांध में तो पानी की सतह पे हम सोलर पैनल बिछा रहे हैं।
हम्म।
दो फायदे, एक पानी भाप बन के नहीं उड़ेगा, दूसरे ज़मीन नहीं लगेगी। तो हम क्लीन एनर्जी की तरफ बढ़ रहे हैं, स्वच्छ एनर्जी।
मेरे लास्ट टू क्वेश्चंस हैं और <clears throat> फिर हम लोग एक छोटा सा सेक्शन करते हैं रैपिड फायर, वो मैं करके ख़त्म कर दूंगा। तो लास्ट टू क्वेश्चन है, एक है मेरा क्वेश्चन इंडस्ट्री के ऊपर कि जैसे पीथमपुर बेल्ट है, क्योंकि इंदौर के पास मैंने सबसे ज़्यादा वही देखा, तो वहाँ पर एशिया का सबसे बड़ा ऑटोमोबाइल फास्ट कार टेस्टिंग जो पाथवे है और ऑटोमोबाइल अभी काफ़ी बढ़ रहा है, तो ये डिसाइड किया था कि हम ऑटोमोबाइल में लीडर बनेंगे, कोई स्पेसिफिक इंडस्ट्री चूज़ करते हो जब आप सोचते हो, किस किस रीज़न से या किस तरीके से सोचते हो कि मैं कौन सी इंडस्ट्री को ज़्यादा बढ़ावा दूंगा या मैं कैसे इंडस्ट्री पार्क बनाऊंगा या क्या ज़रूरी है स्टेट के लिए? क्योंकि अभी जैसे मैं पिछले दस साल से ये देखते आ रहा हूँ, इंदौर में हर साल, अब मैं इंदौर में ज़्यादा रहता हूँ तो इसलिए मुझे वहाँ का ही पता है, हर साल कुछ ना कुछ एक नया अनाउंसमेंट आता है कि यहाँ सुपर कॉरिडोर बन गया तो यहाँ पे आईटी बन रहा है, कहीं पे मॉल्स नए आ गए, कहीं पे फाइव स्टार होटल्स नहीं आ गए, कहीं पे एजुकेशन हब आईआईएम आईटी आ गए, अब पीतमपुर से साथ पार्क बन रहा है, तो इंदौर चारों तरफ से बढ़ते जा रहा है, तो सेंटर में अपने आप वैल्यूबल हो गया, राइट? तो क्या डिसीजन रहता है कि मैं कौन सी इंडस्ट्री पहले लाऊंगा, कैसे लाऊंगा, कैसे शहर को बढ़ाऊंगा या कैसे madhya pradesh को बढ़ाऊंगा?
थोड़ा हम ये सोचते हैं, देखिए कि कौन सी इंडस्ट्री लाने से फ़ायदा ज़्यादा है। जैसे रोजगार के लिए टेक्सटाइल,
हम्म
उसमें सौ करोड़ डेढ़ सौ करोड़ का निवेश करो, चार हज़ार को रोजगार दे दो। तो हम ऐसी इंडस्ट्री पे भी फिर हमारी रुचि रहती है। आईटी कंपनी आ गई तो फटाफट फटाफट बच्चों को काम मिलता है। आप जानते हैं, मैं बहुत उसकी गहराई में विश्लेषण।
हम्म। All right, and last question था मेरा टूरिज़्म पर कि madhya pradesh में ज़्यादा टूरिज़्म नहीं था कभी भी, इतना अलग दूसरे स्टेट्स के कंपैरिजन में, और अब काफ़ी फोकस हो रहा है, काफ़ी चीज़ें जगह बढ़ रही है। इनफैक्ट हमारे इधर मंदिरों में काफ़ी इन्वेस्टमेंट हो रहा है, हम महाकालेश्वर, ओमकारेश्वर काफ़ी नए तरीके से वापस बना रहे हैं, सब हो रहा है। तो वो टूरिज़्म की वजह से ही वापस बना रहे हैं कि क्या रीज़न है और कैसे टूरिज़्म को हम प्रमोट करेंगे?
देखिए, टूरिज्म को प्रमोट करने के प्रयास हमारे मुख्यमंत्री बनने के बाद ही शुरू हो गए थे। आपने देखा होगा हिंदुस्तान का दिल देखो जैसे ऐड काफ़ी चर्चित हुए थे।
हाँ।
हमारे यहाँ टूरिज्म कई क्षेत्रों में है, वाइल्ड लाइफ टूरिज्म का कोई मुकाबला नहीं है। हम टाइगर स्टेट हैं, हम वल्चर स्टेट हैं, हम घड़ियाल स्टेट हैं, हम लेपर्ड स्टेट हैं, अब तो चीता स्टेट भी हो गए। तो वाइल्ड लाइफ टूरिज्म कैसे बढ़े, हेरिटेज टूरिज्म कैसे बढ़े, अलग अलग सांची, भीमबेटका, खजुराहो, हमने जल के बड़े बड़े डैम थे तो जल महोत्सव कैसे हो तो हनुमंतिया हमने खड़ा कर दिया।
हम्म।
आप कभी सैलानी जाए ओमकारेश्वर के पास तो पानी में ही टापू को डेवलप कर दिए, गांधी सागर में हो गया। तो हमने कहाँ कहाँ संभावना उनको देखा। जहाँ तक महाकालेश्वर का सवाल है, ओमकारेश्वर का सवाल है, देखिए ये हमारी श्रद्धा और आस्था के केंद्र है। अटूट आस्था और विश्वास हमारा है। हमने टूरिज्म की दृष्टि से डेवलप नहीं किया। महाकाल महाराज के दर्शन करने जाएं तो दर्शन करके पूजा करके वापस आ जाते थे। हमको लगा कोई ऐसी रचना खड़ी हो जाए कि लोग देखें भगवान शिव की कथा, शिव पुराण के बजाय यहाँ उकेर के दिखा दें तो बच्चों को भी समझ में जाए।
हम्म।
तो उससे हमारी संस्कृति और संस्कार भी जाते हैं। लेकिन उसका दूसरा इफेक्ट देखिए, अकेले उज्जैन में शनिवार इतवार को डेढ़ से लेकर दो लाख लोग महाकाल दर्शन करने और महाकाल लोक को देखने आते हैं। एक लाख तो रोज ही आते हैं। होटल फुल हो गए, होम स्टे की व्यवस्था हो गई, रेस्टोरेंट खुल गए, टैक्सी, ऑटो, गाड़ियाँ, हालत बदल जाती है। तो एक दूसरा लाभ ये भी होता है।
All right sir, last rapid fire, तीन क्वेश्चन पूछूंगा, आप एक एक लाइन में आंसर कर दो। तो पहला क्वेश्चन है कि madhya pradesh में एक सेक्टर अगर आपको चूज़ करना हो जो सब लोगों को बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बन सकता है, जो एंटरप्रेन्योर हैं, जो स्टार्टअप करना चाहते हैं, जो बिजनेसमैन हैं, उनके लिए एक सेक्टर कौन सा होगा आने वाले दस सालों में जो सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी वाला हो?
IT sector.
IT sector, Madhya Pradesh. Second है, आप क्रिकेट या बॉलीवुड देखते हो? मूवीज़ देखते हो, क्रिकेट देखते
मैं क्रिकेट भी खोल खेला हूँ और मूवी भी बहुत कम देख पाता हूँ।
हो? बट क्रिकेट देखते हो? क्रिकेट पता है, क्रिकेट खेलते हो
मैं रोज़ नहीं देखता, लेकिन india का स्कोर कितना हुआ, जीत रहे कि नहीं जीत रहे, जीतनी चाहिए।
वो बता दो।
और कई बार इंटरेस्टिंग मैच अगर कोई होता है वर्ल्ड कप जैसा तो देखने बैठ जाता हूँ।
देख, ठीक है। तो अगर क्रिकेट स्टार्स में से आपको किसी एक क्रिकेटर को चूज़ करना हो आपकी टीम में ज्वाइन कराने के लिए कि वो सीएम टीम में होना चाहिए क्योंकि उसकी लीडरशिप क्वालिटी अच्छी है, तो कौन होगा?
सचिन तेंदुलकर।
क्यों?
सचिन तेंदुलकर का खेलने का स्टाइल, जो रन उन्होंने बनाए, अदम्य इच्छा शक्ति रन बनाने की, और इतना बढ़िया व्यवहार, मतलब जो एक ग्रेट खिलाड़ी का होता है, उसके कारण।
ओके, लास्ट क्वेश्चन है कि एक सीएम होने के पर्क्स क्या-क्या होते हैं? क्या-क्या मतलब गवर्नमेंट की तरफ से क्या-क्या मिलता है एक सीएम को? जैसे सीएम की हर स्टेट में सैलरीज अलग-अलग होती है, तो madhya pradesh में सीएम की सैलरी क्या है और उसके साथ-साथ क्या-क्या पर्क्स मिलते हैं?
लगभग दो लाख रुपया सैलरी है। सैलरी नहीं है अकेली, लेकिन बाकी चीज़ें मिला के वो भत्ते बाकी चीज़ें।
हम्म, हाँ,
लेकिन अब सीएम हो तो आप गाड़ी में जा रहे हो, सीएम हो तो आपको सीएम हाउस रहने के लिए मिला हुआ है, अब सीएम हो तो आपका ऑफिस है वो आपको मिला हुआ है, सीएम है तो आपको सुरक्षा भी देनी पड़ती है।
हम्म।
तो इस तरह की कुछ चीज़ें होती हैं।
उसके अलावा कोई ऐसा पर्क जो हमें नहीं पता होता है?
मुझे
एजुकेशन, फ्यूल, कोई चीज़ें कुछ ऐसा होता है?
नहीं, गाड़ी के साथ फ्यूल तो रहता ही है।
हम्म। और एजुकेशन आपका फैमिली का सबका वो सब भी स्टे कुछ भी नहीं होता।
नहीं नहीं, वो नहीं होता इसमें। एजुकेशन बच्चों का होना है तो वो आपकी जेब, मतलब आपकी सैलरी से होगा, वो वो नहीं होता।
अच्छा।
हाँ, टेलीफोन वगैरह का जो,
कोई तो हम्म तो बस सिक्योरिटी, ऑफिस, हाउस, ये पर्क्स होते हैं।
हाँ, टेलीफोन अगर आप करते हैं तो उसका भी आपको मिलता है, तो इस तरह की चीज़ें।
Okay, perfect. Thank you so much sir, thank you, आपने आपका टाइम दिया, काफ़ी जवाब आपने सारे अच्छे से दिए, हमें हमारा स्वागत किया आपके घर पे, आपकी जगह पे, और इतना टाइम दिया।
तो आपका ही घर है, जनता का घर है जी। <laughs>
<laughs> नहीं, थैंक यू सो मच। मैं फर्स्ट क्वेश्चन जो मैंने पूछा था वापस पूछता हूँ एंड में कि ये बताओ मुझे क्या क्या सप्लीमेंट लेते हो और क्या क्या खाते हो, <laughs> इतनी एनर्जी कहाँ से आती है?
दिल में जो तड़फ है, जिद, जुनून और जज्बा है, वो आपको बैठने नहीं देता और वो आपके अंदर अपने आप रसायन पैदा करता है। अगर आपके मन में अदम्य इच्छा शक्ति पैदा हुई कि मुझे वैष्णो देवी जाना है दर्शन करने, तो चौदह किलोमीटर आप चढ़ जाओगे। वैसे कोई कह दे कि एक किलोमीटर चढ़ जाओ, आपको पागल हूँ क्या मैं चढ़ने जाऊँगा। आपके अंदर जो तड़फ होती है, संकल्प होता है, वो आपके अंदर वैसे रसायन पैदा करता है कि आप काम करते चले जाते हैं।
ऑल राइट, हम कोशिश करेंगे कि इस podcast के थ्रू, इस ज़रिए के थ्रू हम सब में वो एक तड़प पैदा करने की कोशिश करें कि कुछ कर दिखाना है अपनी कम्युनिटी के लिए, अपने देश के लिए, अपनी स्टेट के लिए। Thank you so much, thank you,
आपको भी राज जी बहुत बहुत धन्यवाद।
thank you sir.
Podcast end तक देखने के लिए धन्यवाद। हम चाहते हैं कि आप हमें कमेंट में ये बताएं कि अगला ऐसा कौन सा लीडर है जिसको आप देखना चाहते हैं इस podcast पे, क्योंकि आप हमें बताएंगे तो हम और बेटर तरीके से आपको सर्व कर पाएंगे। हम उन उन लीडर से ऐसे क्वेश्चंस पूछ पाएंगे जिनसे आपको कुछ सीखने को मिलेगा, जिनसे आप कुछ जानना चाहते हैं या जिनकी लाइफ के बारे में समझ के आप अपनी लाइफ को बेटर कर सकते हैं और अपनी लाइफ में बेटर लीडर बन सकते हैं। प्लीज़ ये podcast किसी एक ऐसे इंसान के साथ शेयर करो जिसकी लाइफ में चेंज आएगा या जिसको एक नई बात सीखने को मिलेगी, जिसको एक नया आइडिया मिल जाएगा, क्योंकि एक idea can start something really new और एक वो नई शुरुआत आपकी और मेरी और देश की लाइफ बदल सकती है। तो thank you so much for watching this show. Until the next episode, keep figuring out.